तो दोस्तों यहाँ पर ECS T-10 मैं कवर करने के लिए आया, जो नए लोग सिर्फ वीडियो देख रहे हैं, वीडियो में सही जवाब देकर आप अच्छा खासा रकम विन कर सकते हैं। फैंटेसी में खेलेंगे विन लॉस तो वो अलग की बात है। सी साधुनाथ कितना फैंटेसी पॉइंट देने वाला, ये आपका सही जवाब होगा, आप गिव अवे का विनर होगा। कितना दिया जाएगा वो मैं आगे वीडियो पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे, इतने सारे प्लेयर का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन सारे के सारे प्लेयर होने वाले ट्रम्प कार्ड जीएल विन करवाने का क्षमता रखता है। पहला ट्रम्प कार्ड यहाँ पर कौन सा होना चाहिए, यहाँ पर देख सकते हो मेरे भाई। पहला ट्रम्प कार्ड यहाँ पर देख सकते हो, रुआन की बात करें, गजब का स्पिन गेंदबाजी करता, गजब का गुच्छे में विकेट लेने की संभावना। इनका सिलेक्शन देखोगे यहाँ पर कितना है, मात्र 10% है सिलेक्शन। इनके अलावा बी महेश की बात करें, इनका भी रिकॉर्ड जबरदस्त, एक विकेट दो विकेट लगभग मैच में ले रहे हैं, इनका भी सिलेक्शन 22% है। इस कुमारा की बात किया, कई बार डेथ ओवर में डालते, मिडिल पे डालते, विकेट टू विकेट हिटिंग करते, फास्ट गेंदबाजी करते, जिनका सिलेक्शन 4% है। यू फारूक जबरदस्त गेंदबाजी करते, MAR का देखा जाए सबसे बेस्ट गेंदबाज यू फारूक को माना जाता है, तो इनका भी सिलेक्शन 16% है, लेकिन प्लेयर है जबरदस्त। अब बात करेंगे पी सुरंगा, ये तीनों के तीनों देखा जाए जबरदस्त बल्लेबाजी कर लेता है। जे डामा जिनका रिकॉर्ड देखोगे काफ़ी अच्छा है बल्लेबाजी से, वैसे पार्ट टाइम गेंदबाजी ये कर लेता है, तो खेलते हैं तो जीएल का अच्छा खासा आपको आगे ले जा सकता है। वहीं बात करेंगे एच रहमान, इनका भी सेम रिकॉर्ड है, बल्लेबाजी उतना बेहतर है, लेकिन पार्ट टाइम गेंदबाजी जो करता है वो सोने में सुहागा है। पुसरंगा हार्ड हिटर बल्लेबाज के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन इनका बैटिंग लाइनअप क्या आता है वो जो टेलीग्राम पे मैं आधा घंटा पहले डालूंगा वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबले को खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगा फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावे जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी और बहुत सारे हमारे भाई कर भी रहे हैं, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे होंगे ना, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख रहे हो ब्लू कलर में यहाँ पर मोर, मोर पे यहाँ पर क्लिक करते ही यहाँ पर टेलीग्राम चैनल का लिंक यहाँ पर दिखाई देगा। इस ब्लू वाले पे क्लिक करना, क्लिक करते हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। हाँ एक चीज़ और मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों 2021 में, 2022 में भी कुछ मुकाबला खेला गया, कुछ इंटरनेशनल प्लेयर का भी यहाँ पर है। देखो एस थरंगा ओपन आते थे, शायद Dream11 का ये हिस्सा नहीं है। बी कुमार में सी साधुन सबसे बेस्ट कैप्टन वाइस होना चाहिए, लोगों ने बना के रखा और हमें भी बनाना चाहिए। भैया 3 नंबर पे आ रहे हैं, आक्रामक बल्लेबाजी, साथ में 2 ओवर की गेंदबाजी, और इनसे बेहतर क्या हो सकता है। पी लियांजे यहाँ पर 7 रन की पारी खेली, यहाँ पर देख सकते हो।
इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए कि हेमंता, रुआन, यश कुमारा, ये लोग यहाँ पर। इनके अलावा गेंदबाजी देखी जाए तो गेंदबाजी में यहाँ पर एक नाम नजर आएगा, डब्लू अख्तर, यू फारूक, ये दोनों बढ़िया गेंदबाज है। दोनों को देखो पिटाई पड़ा, लेकिन दोनों डेथ ओवर में डालने की क्षमता रखता थी, ये दोनों यहाँ से इंपॉर्टेंट है। यही बात करें बीसीपी की यहाँ पर बल्लेबाजी भी तो डब्लू अख्तर ओवर के साथ साथ ओपन आते हैं, ये भी कैप्टन भाज के लिए बेस्ट ऑप्शन है। इनकी टीम थोड़ी सी कमज़ोर है, क्यों कमज़ोर है उनके ऊपर हम लोग बात करेंगे। अब गेंदबाजी देखो जाए एस एल एल की गेंदबाजी तो ज़बरदस्त, यहाँ पर के राइज दो ओवर यहाँ पर डालते हैं और हमेशा रुआन भी दो ओवर स्पिन गेंदबाजी तीन विकेटें ले गए। सी साधुन दो ओवर की गेंदबाजी, हालांकि विकेटें नहीं मिला। एस कुमार यहाँ पर एक ही ओवर में एक विकेटें ले गए। टी टेन में अक्सर होता है मेरे भाई, थोड़ा सा महंगा साबित होते एक ओवर डाला जाता है, क्योंकि बॉलिंग का ऑप्शन पूरे के पूरे खानदान गेंदबाजी करता है। कि हेमंता दो ओवर डाला गया और श्रीवर्धना लगभग मैच में एक ओवर डाल रहे, लेकिन हाँ चार से पाँच नंबर पे ये बल्लेबाजी के लिए आएगा, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी करता है। तो दोस्तों अगला स्कोर कार्ड यहाँ पर देखा जाए तो फिर से यहाँ पर एस एल एल की टीम ने यहाँ पर बल्लेबाजी सी साधुन बारह पे उनतीस जड़ दिए। इनके अलावा एस पथिराना, नीलेन पथिराना इनका नाम है, इनके विकेट कीपर चौथे नंबर पे आते हैं। इनके अलावा पाँचवें नंबर पर आर श्रीवर्धना जिनके बारे में मैंने बताया। इनके अलावा रूवन जो कि स्पिन गेंदबाजी, के राइज जो कि फास्ट गेंदबाजी। अभी कॉम्बिनेशन जो बनाएंगे वहाँ पर ज़्यादा समझेंगे क्योंकि स्क्वाड बहुत ज़्यादा बड़ा है जो कि पता करना मुश्किल है। यू फारूक यहाँ पर दो ओवर में सोलह रन देकर दो विकेटें। डब्लू अख्तर ने एक ही ओवर डाला, हालांकि सात रन दिए, अच्छी गेंदबाजी की। अब यहाँ पर देखा जाए बीसीपी की टीम पे यहाँ पर डब्लू अख्तर यहाँ पर दस रन मारकर आउट हो गए। इनके अलावा कोई खास नहीं कर पाई। इनका बल्लेबाजी क्रम देखोगे तो कुछ नए प्लेयर है वहाँ पर अलग अलग डोमेस्टिक सर्किट से खेल के आ रहा है, तो उसके ऊपर बात करेंगे। आर श्रीवर्धना एक ही ओवर डाला, दो विकेटें ले गए, साथ में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी किया। के राइज दो ओवर में पंद्रह रन देकर दो विकेटें। रुआन गजब की स्पिन गेंदबाजी थोड़ा सा महंगा साबित हुआ लेकिन दो विकेटें ले गए। इनके अलावा सी सादुन ने भी यहाँ पर अच्छा गेंदबाजी किया, दो ओवर में मात्र आठ रन दिए, दो विकेटें लिए, वो तो महत्वपूर्ण है, लेकिन टी टेन में दो ओवर में आठ रन दिए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इनके अलावा एस मपला गमा की बात करें दो ओवर में ग्यारह रन देकर एक विकेट ले गए। तो दोस्तों स्क्वाड बड़ा है, अलग अलग प्लेयर अलग अलग से खेल रहे हैं, तो हमें जहाँ तक लगता है कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला अभी जो मैं कॉम्बिनेशन में बताऊंगा, दूसरा इंपॉर्टेंट होने वाला है टॉस के बाद जो बैटिंग लाइनअप आता है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। तो दोस्तों क्यों ना सबसे पहले हम लोग कॉम्बिनेशन ही देख ले, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे अगर यदि विकेट कीपिंग का, तो एन पथिराना यहाँ पर सबसे बेस्ट होने वाले हैं। चौथे नंबर पे आएंगे, इनकी टीम मजबूत है, आक्रामक बल्लेबाजी करेगा, विकेट कीपिंग का भी पॉइंट देगा। एस गेदारा अगर यदि खेलते तो इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन वैसे जीएल पे ट्राई करना, बाकी मुझे कोई खास लगा नहीं जो कि ट्राई करना चाहिए। बल्लेबाजी सेक्शन में एन गमांगे को मैंने पिक किया, इनका रिकॉर्ड देखो क्या है, गेंदबाजी बेहतर गेंदबाजी करता है, बल्लेबाजी ये थोड़ा कम करता है, लेकिन गेंदबाजी के लिए ये जाने जाते हैं। बाकी इनका रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन हमारे टीम पे इन्होंने ये सटीक नहीं बैठा यहाँ पर।
इनके अलावा यहाँ से देखा जाए तो एच रहमान की बात किया, पार्ट टाइम गेंदबाजी और साथ में बल्लेबाजी अच्छा खासा कर लेता है अपने टीम की तरफ से। देखा अलग अलग लेवल से भी ये खेले हैं। इनके अलावा इनका एक प्लेयर यहाँ से इंपॉर्टेंट है जेड अहमद, जिनका भी रिकॉर्ड अच्छा है, आक्रामक बल्लेबाजी ये भी करता है। लेकिन सबसे बड़ी बात होगी कि इनका बल्लेबाजी रैंकिंग आता क्या है। टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करेंगे तो महत्वपूर्ण है, क्योंकि पार्ट टाइम गेंदबाजी तो करता ही है। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए पी सुरंगा की बात करें, ये भी आक्रामक बल्लेबाजी, लेकिन इनका देखो बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा नीचे आता है, इस वजह से थोड़ा सा इनको पिक करना मुश्किल है। इन तीनों को आंख बंद करके पिक लेना, तीनों को कैप्टन वाइस अगर यदि दे रहे हो तो कोई बुरा ऑप्शन नहीं है, तीनों के तीनों बेहतर। अगर यदि ये दो ओवर कर जाता ना आर श्रीवर्धना तो कैप्टन वाइस का ये सबसे प्रबल दावेदार हो जाता। हालांकि हर मैच में लगभग एक ओवर पार्ट टाइम के रूप में करें, थोड़ा सा एजेट है इनका, देखा जाए उम्र भी ज़्यादा है तो अपने आप को ज़्यादा नहीं, युवा को ज़्यादा मौका देते हैं, बड़ा स्कोर है तो चलो छोटे लोग गेंदबाजी करेंगे। लेकिन सी साधु और डब्लू अख्तर तो इंपॉर्टेंट है ही। इनके अलावा यहाँ से देखा जाए तो मुझे ज़्यादा लगा भी नहीं है, कुछ प्लेयर का रिकॉर्ड मुझे मिला भी नहीं, तो वो सारा कुछ टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा अगर यदि वो खेलता है तो। के राज शुरुआत में गेंदबाजी करेगा, पावर प्ले में अक्सर गेंदबाजी करता है, तो सामने की टीम का विकेट ले सकता है पावर प्ले में, तो के राज ले सकता है। बी महेश ये भी ठीक ठाक गेंदबाजी करता है, विकेट टू विकेट इकोनॉमी के तहत अच्छी गेंदबाजी, ये भी पावर प्ले में गेंदबाजी करना चाहिए, तो ये दोनों मिलकर पावर प्ले में गेंदबाजी करेंगे। रुवान की बात की जाए, कई बार स्पिन अटैक लगा दिया जाता है और अक्सर इनसे गेंदबाजी कराया जाता है पावर प्ले में, जहां पर हार्ड हिटिंग के तौर पे महंगा भी साबित हो सकता है या फिर गुच्छे में भी विकेटें ले जा सकता है, तो ये बात यहाँ पर ध्यान रखना। ये सोहिल की बात करें, एक बढ़िया गेंदबाज है, अच्छे लाइन लेंथ के तहत गेंदबाजी करता है और इनका करियर रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है। तो यहाँ से ए सोहेल को भी आपको यहाँ पर पिक करना, चार मैच में लगभग तीन विकेटें लास्ट के देखोगे तो। एस कुमारा से एक ही ओवर कई मैच में कराएगा, कई मैच में दो ओवर, क्या ये खेलेंगे, कितने गेंदबाज खेलेंगे। अगर यदि पाँच से अधिक गेंदबाजी ऑप्शन रहेगा तो इनके ऊपर हम लोग रिस्क भी ले सकते हैं, पिक ना भी करें तो चलेगा, लेकिन गेंदबाज बढ़िया। यू फारूक को हमें नहीं लगता है कि ड्रॉप करना चाहिए, अगर यदि MAR की टीम पहले गेंदबाजी करेगा तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हालांकि SLL की टीम ज़्यादा स्ट्रोंग है, माइनस भी ये दे सकता है, लेकिन ये विकेटें भी ले सकता है, गजब का यॉर्कर का ये इस्तेमाल करता। कैप्टन वाइस के लिए हमें नहीं लगता ज़्यादा इधर उधर जाना चाहिए, लेकिन हाँ जीएल का सबसे बेस्ट कैप्टन वाइस मुझसे पूछोगे तो मैं तो यही बताऊंगा कि रुवन और आर श्रीवर्धना ये जीएल का बेस्ट कैप्टन वाइस होने वाला है, अपनी टीम पे ज़रूर दे देना। इनका मांगे भी गेंदबाजी ठीक ठाक ये कर लेता, लेकिन सेफ सटीक और शानदार कैप्टन वाइस इन दोनों से हमें नहीं लगता बेहतर होना चाहिए। हालांकि वीसी के ऊपर आप चाहो तो रिस्क ले सकते हो, लेकिन कैप्टन के ऊपर रिस्क मत लेना। एक टीम बनाओ, दस टीम बनाओ, बीस टीम बनाओ, चाहे चालीस टीम बना लो, जितना भी टीम बनाना कैप्टन सी साधुन से बेहतर नहीं हो सकता। वीसी चेंज करो, प्लेयर रोटेशन करो, वो मैं टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा जब प्लेयर खेलें, क्योंकि कई बार होता है स्क्वाड बड़ा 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 प्लेयर खेलता नहीं, तो गिव अवे जो रखा गया है आप अच्छा खासा अमाउंट विन कर सकते हो कि ये सी साधुन आज के फैंटेसी में कितना पॉइंट देने वाला है। जिन भाइयों का बात सही होगा उनको गिव अवे प्राइस जो है वो दो सौ रुपया से सम्मानित किया जाएगा, दे दिया जाएगा। छोटा टी टेन है, छोटा अमाउंट ही रखा हूँ, तो आप भी विनर हो सकते हो। विनर देखो किस प्रकार होगा, दो बार आप कमेंट कर सकते हो, दो बार आपका सवाल का जवाब दिया जाएगा, जिनका सही रहेगा आपका दिया जाएगा। जैसे सी साधु इतना पॉइंट देगा, फिर दूसरे कमेंट में सी साधु इतना पॉइंट देगा, ऐसे करके करना है। कुछ गिव अवे अभी अनाउंस करना है, वो मैं शेयर कर दूंगा फ़ोन पे नंबर से उनका अमाउंट, तो इन सब का आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों चलिए हम मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। तब तक धन्यवाद।